कि अगर इस हम अभी आज़य करता हूं आप सब लोग अपने गर पे स्वस्तों में मस्त आइए अपने परिवारवालों के साथ हैं आज मैं फिर आपके लिए छोटी ची मोटिवेशनल स्टोरी यह क्या है आजागर कमार सब लोगों को पसंद आएगे तो चलिए शुरू करते हैं एक बार के बाद है एक राज़े में राज़ दर्वार लगा हुआ मापे राजा राजा के मंत्रीगर्ण उनके दीवान राजा के पंडित सारे लोग मौझूद थी मगर सर्दियों को समय था तो इस राज़ दर्वार महल के बाहर लगा हुआ तो हाँ पे काफी सारी फ्रजा आप फ्रजा की भीड भी थी काफी सारे लोग ने तब यूश भीड में से एक व्क्ति निकल के आता है और कहता है कि मेरे पास एक समान जैसी दो चीज़े हैं मुझे राजा जी की परिक्षा लेना वो बात राजा जी तक महुचाई गई राजा जी ने का ठी किया उस व्क्ति को बुलाया जाए मुझे व्क्ति आया राजा जी की पास राजा जी ने पूचा बात क्या है विक्ति बोला, राजर जी मेरे पास एक समानाकार की एक जैसी दिखने वाली दो वस्तू हैं, वगर उसमें से एक हीरा है और एक कांच का तुपड़ा है मैं आपकी परिक्षा लेना चाहता हूँ, और देखना चाहता हूँ कि आप उसको पैचान पाएंगे या नहीं पैचान पाएंगे मैं काफी सारे राज्यों में गया हूँ, महां किस काफी सारी राजा हैं, उसको पैचानने में सफल रहे हैं आपके राजी में कोई ऐसा बुद्दिमान वीक्ती ए, जो इसको पहचान पाए, यदि अगर ऐसा हुआ आपके राजी में किसी ने भी इसको परका कि कौन सा असली हीर था, कौन सा लख ले रहे तो मैं यहीरा, आपके राजकूश में जमा करा दूंगा, मगर यदि ऐससा नह सामने मेज लगाई जाती है उस मेज की ऊपर वेक्ति एक नकली रा एक असली रा को लग देता है राजा जी अपने दिवान मंत्री गड़ सबसे रहे हैं चेक करिए कि सारे लोग घबराते हैं को यह नहीं आना चाहता इंको डर लगता है अगर ने गलत बता दिया और जाजा जी अपना गुस्सा हार को साम लोग निकाल दें को कावी सारी लोग डर रहे थे कोई भी आगे नहीं आना था राजा जी परेशान हो रहे हैं अब क्या होगा तो यह वाज आती है कि मैं कोशिश करना चाहता हो बात राजजी दो पहुच आई गई अगरे से बोला कि एक अंद्र बाबाए वह कहरेंगी वह कोशिश करना चाहते है शारी नहीं वैसे भी कुछ बोनी रहे तो आप उनको बलाएं फोशिश करके देखते एं क्या होता है उन्होंने एक मिनट के अंदर पहचान के बताती है कौन सा असली हीरा है। और उन्हें असली हीरा उठाके तादर जी को बताया कि ये असली है। सब लोग चौक गए। कि ये ऐसे कैसे हो गया। सब्सक्राइब करें तो राज्य में एक नया हीरा आएगा। कि खाजाने में और बड़ा उत्री हो गई है। तो उस हीरे को खाजाने में लखने की जो जो भी कार्यविदी है वो बढ़ने लगी तब ही राजा ने बाबा को बुलाए और पूचा पूरा में बाभा अपने कैसे भी यहिर है कि असनी हीर है या नकिल है बढ़ा कि मैं हम सब लोग ऑभी स्टल पाइटे जो कांच होता है वह दूब में करम हो जाता हैमकर जो घेरा रहता है में अध्या ठंडा जी है चोड़ हो डावरां जाना चाहिए तो कहीं हम है फोड़ा अपना अपने आपने खोर्ता और ठंडा रहता वही हुआ अंदर होता है, Moral of the story ये है, हीरे की तना ठंडे रहिए, मुस्कुराते रहिए और प्यार बाटी है, आशा करता हूं आप सब लोगों को ये story समझ में आई होगी, पसंद आई होगी, अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेर, कमेंट जरूर करिएगा, थैंक यू